आल राइट गाइज तो आपके पास आसपास कहीं भी जिम नहीं है आपके पास कोई डंबल भी अविलेबल नहीं है लेकिन आप अपनी चेस्ट को एक नेस्ट लेवल पे ले जाना चाहते हैं तो आज मैं आपको घर पे ही ऐसी एक्सरसाइज बताने वाला हूँ जिसको आप पुसप यानि की बेसिक पुसप इसमें हम अपने हाथों की चोड़ाई अपने कंदे के बराबर रखेंगे जितने हमारे कंदे और पेर पीछे ज्यादा चोड़े नहीं लोग फैलाएंगे नॉर्मल नो कंदे उसी के हिसाब से पने फैर फैला लेंगे और पोस्टर अपना तो यह थी अपनी नॉर्मल पुषब तो सेकेंड एक्सरसाइज अपनी होने वाली है कुलोज ग्रिप पुषब नहीं करेंगे हम लोग डियमेंड पुषब से थोड़ा सा दूप दखेंगे अपने हाथ को पोस्चर सेम पहले एक्सरसाइज जैसा रखेंगे बस अपने हाथ क कंधे की चौड़ाई की बराबर नहीं रखेंगे उससे थोड़ा सा अंदर रखेंगे बाकी पोस्चर अपना सेम ही रहेगा चले शुरू करते हैं हाथ हम लोग बाहर की तरफ नहीं खोलेंगे यह इस तरह से नहीं खोलेंगे हाथ अपने अंदर की तरफ खुलेंगे ऐसे और स्लोली स्लोली करेंगे स्पीड में नहीं करेंगे नहीं तो कोई मतलम नहीं होगा पुसब करने का करेंगे वाइड ग्रिप पुसब में आप अपने हाथों को चोड़ा करके रखेंगे इस तरह से और पॉस्टर से रखेंगे अपने पैरों को चोड़ा नहीं करेंगे पैरों को नॉर्मल उसी पोजिशन पर रखेंगे चले शुरू करते हैं तो यह थी अपनी ठाइड एक्सराइज अब हम लोग करने वाले फॉर्थ एक्सराइज इसमें हम अपना पॉस्टर ठाइड एक्सराइज की तरह रखेंगे इसका नाम है साइड टू साइड पुसब अपने हाथों को चोड़ा ही रखेंगे और पॉस्टर अपना सेम ही रखेंगे यह थी अपनी फॉर्थ एक्सराइज यह बहुत यह अच्छ एक्सराइज से आपके चस्ट पर अच्छा पंपप आएगा और जो मैं आपको फिप्ट एक्सराइज बताने वाला हूँ वो और यह अमेजिंग एक्सराइज उससे आपके चस्ट पर बहुत ही अच्छा प्रेसर पंपाएगा और आपका चस्ट जो है इंक्रीज होगा अच्छे से तो फिप्ट एक्सराइज है अपनी इनक्लाइन पुसा इसके लिए हमें किसी उची जगह की जरुत पड़ेगी तो आप अपने गर पे टेबल चेयर जो भी आपके पास हो उससाब से आप मैनेज कर सकते हैं यह थोड़ा सा हाड पुसा पर इसको करते हैं आप लोग ध्यान देना कि आपका पोस्चर इदा उदर नहीं हिलना चाहिए तो यह थी अपनी पाचो एक्सराइज इन पाचो एक्सराइज के आप दो से तीन सेट कर सकते हैं और रेप आप लोग कोशिज के रिए दस से बारा अगर आप एडवांस लेबल पर हैं तो आप बारा से भी ज्यादा रेप कर सकते हैं और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज एक बड़ा सा लाइक देना और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में प्लीज आपसे लेख भीडियो आपसे कर सकते हैं